कि हलो एड़ीवान वेलकम टू नेक्स व्लॉग मैं हूँ जोजो वीली और आप लोगों के लिए लेकर आए एक और नया व्लॉग सो मेरी गाड़ी के अंदर मेरे पास है महेंद्रा गेटेवे पिकप ट्रॉक उसमें बहुत सारे मोडिफिकेशन के बारे में बात करेंगे जिसके उपर पूरा व्लॉग है उससे पहले अगर आप मेरे चानल पर नहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक कर रहा हूं सो अब आते हैं टॉपिक के ऊपर गाड़ी के अंदर थार में भी एक बहुत बड़ी चीज है प्लास्टिक पार्ट्स हैं जो दीरे-दीरे हलके से फेड हो जाते हैं सेम टाइम हमको अमारी गाड़ी के पार्ट्स को और ज्यादा रगेड करना है जिनको रगेड क सब्सक्राइब करने के लिए सारी चीजों के लिए आज मैं आरका हूं ओल्डाइरन कस्टम जो की बना का है मेरे बहुत अच्छे दोस्त है अगर आपको कोई भी मोडिफिकेशन या कोई भी राय लेनी हो तो आप मेरे जो नीचे की तरफ जो लाइन दिखरी है सोशल मीडि आप उस पर फॉलो कर सकते हैं आप मुसे पूछ सकते हो कि जैपूर में पीपीएफ कौन करता है या जैपूर में कस्टमाइज कौन करता है मैं आपको लिंक्स दे दूँगा और आप लोगों का काम हो जाए तो आज मैं राप्टर कोट करा रहा हूं मेरी गेटवे के उपर अब उससे फाइदा क्या है पहला आपका राप्टर कोट कराने के बाद में रस्त नहीं आता जंग बिल्कुल भी कहीं भी नहीं आता पहला रीजन दूसरा रीजन जब भी आप गाड़ी चला रहे होते हैं तो जो स्क्रैच होने की प्रॉबिलिटी है क्योंकि ए माटीरियल हेवी है और चिपकावा रहता है तो कलर से इसके स्क्रैच होने की टेंडेंसी कम हो जाती है तो फिल हाल मैं इस गाड़ी को पहले उस राप्टर कोट को मेरी गाड़ी पर टेस्ट कर रहा हूं अगर है सक्सेस्फुल हुआ तो मेरी ग्रूप की जित्ती थार है उन सब के बं कर देना चीए तो भानू बनाने का जब राप्टर कोट करी रहे हो तो तो बैंड लाइनर को भी राप्टर कोट कर दो तो अब मैं आपको लेकर चलता हूं सिधेLPसी बाठ रचैच और वहां देख आ कि राप्टर कोट कैसा होता है तो गाइज इस वक्त मैं हूँ Old Iron Custom और अब आपको अंदर की तरफ दिखाते हैं कि हमारी जो गेटव है उसके अंदर क्या हो रखा है सो जो राप्तर कोट है यह बहार से इंडिया में आता है भाईया मेरी गाड़ी के उपर पूरा का पूरा यह कोट कर रहे हैं तो आप इसको जब टेक्स्ट्र को देखोगे तो यू विल रियलाइज कि यह नॉर्मल पेंट जैसा नहीं है सो भीया मुझे एक बाई बताओ इस कोट को करने के लिए सबसे पहले तो आपने जो कैन आया था उसके अंदर क्या करा उसमें हाडनर मिलाया हाडनर मिला करके फिर उसको पूरा यह किये अच्छा उसे हाँ जी जी मैं समझ गया मैं कस्टमर्स को बता देता हूं सो बेसिकली होता है आपके राप्टर कोट के कैन जाते हैं जिसके अंदर आपको एक अमाउंट में हाडनर मिलाना होता है उसको अच्छी तरह शेक करना होता है राइट अच्छी तरह उसको हिलाना होता है जिसके बाद में इस पे स्प्रे किया जाता है और गाईस लिटरली वाली जो फील है वो हो जाएगी मैंने यहीं नहीं करा इसके साथ ही मैंने गाड़ी के जो साइड में थे यहाँ पर भी कर दिया अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो रैप्टर कोट होता है इसका वो जो बॉटल है वो दिखती कैसी गाइस अब अगला काम क्या कर रहा हूं म है मेरी गाड़ी के उपर लोहे का यह वाला जो पाइप है यह साइड प्रोटेक्शन में भी लग जाएगा जैसे पीछे की तरफ लगता है तो पीछे वाला जो मेरा है वो यह रा बंपर आप देखो इसमें यह वाला जो पार्ट है इसी तरीके से इसमें आगे भी यहाँ लगेगा और साथ के अंदर अब मैं आपको दिखाता हूं कि वह जो बॉटल है यह देखो गाइस यह वाला जो है यह कुछ ऐसा दूसरी तरफ के लिए भी बनेगा तो दोनों तरफ प्रोटेक्शन हो जाएंगे साथी के अंदर जो भीया है भीया यह हमारे फाब्रीकेटर चेयолетर भ荺या बानुबह हैनों और यही है जो मेरी गाड़ी में सारे लोहे का काम करवारे होते हैं अब मęt आपको दिखाता हूं राप्टर कोट का बॉक्स कैसा तो कुछ पहले ही आता है अगर आपको कोई दूसरा कलर चीओ तो आप दूसरा कलर भी ले सकते हो अब मैं आपको दिखाता हूं कि इसकी जो गन होती है वो गन कैसी दिखती है सो कुछ इस तरीके की गन होती है जो की इसके आगी की तरफ लगी भी होती है यू पोल करके ब्रैंड है जिसकी ये गन है और आपको कोई साभी ऐसा कोई से मॉडिफिकेशन कराना हो तो आप मुझे इंबॉक्स करें ओल्ड आरन कस्टम है फेस्बुक पे आप उनको भी फॉलो करें बानु बना अब देखो जो अगली चीज में आपको दिखाने वाला होना मैं एक और चीज आपको दिखाऊंगा ठीक है नहीं आ रहे हैं आप संशेड इसके उपर भी मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक ब्लॉक बनाओ कि बैस संशेड क्या बनाया जा सकता है लगाना चाहिए कंपनी वाले के अलावा क्या-क्या उप्शन से उसके उपर सो जैसे मेरी गाड़ी पूरी होगी फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि पूरी इसको प्रोटेक्ट करने के लिए और मेरा यह था कि ज्यादा भार ना निकले यह गाड़ी की पूरी की पूरी रेंज के अंदर हो सो कुछ ऐसा दिख रहा है पाइप आगे से और पूरी गाड़ी के अंदर मैंने जो कोट था वह लग चुका है राप्टर कोट और बहुत ह कि अमेजिंग एक्सपीजेंस इस राप्टर कोट का बहुत सारे लोगों ने तो मुझसे फोटो देखकर यह पूचा कि यह बैड लाइनर किते में लगवाया तो यह बैड लाइनर नहीं है इस सिफ राप्टर कोट है राप्टर कोट देख लो इतना स्ट्रॉंग है कि यह जो है इसमें अपने आप ही फर्क आगया पूरे के पूरे के उपर और आप क्या है कि गाड़ी थोड़ी और प्रोटेक्टिव हो गई मेरा क्या प्लान था कि अभी लेटेसली मैं इस गाड़ी को लेकर और हम एक नाइट ऑफ रोडिंग पे जाएंगे नाइट ओटी आर के पड़ी होगी उसको हटाकर यह नहीं लग गया है फीछे की तरह पूरा प्रोटेक्शन लग गया और अब गाड़ी के अंदर जो बाकी काम है वह भी होंगे अगर आपको यह व्लॉग अच्छा लगे तो आपको क्या करना है आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है वीडिय बनाओ अपने फैमिली फ्रेंड्स को कहना है चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और मिलते अगले व्लॉग के साथ में जल्दी